राम राम भाई आप सभी को, खेत में आ गए हैं भाई, तो चलो दिखाते हैं खेत में। अब अंदर चलते हैं, अपने पौधे देखते हैं फिलहाल तो कैसे हो रही हैं, कैसी क्या ग्रोथ कर रही हैं। ये देखो भाई पौधा, देख कितनी कच्ची कच्ची पत्ती जो है आ गई है इसके नीचे से ऊपर तक। देखो कैसी हरियाली मार रही है, देखो कितनी कच्ची कच्ची पत्ती है। ये बहुत बढ़िया फूट करने लग गया है, ग्रोथ कर गया है। अब ठंडा मौसम हो गया है, बादल छाए हुए हैं, बारिश का मौसम हो रहा है। देखो देखो आसमान में पक्षी कैसे जा रहे हैं उड़ते हुए भाई। तो बहुत बढ़िया मौसम कर रखा है और पौधे भाई चलने लग गए हैं अपनी। ये देख लो नीचे तक बहुत बढ़िया पत्ती आ गई इनके। और परसों इनमें जो है शाम ने मैंने जैविक खाद डाल दी थी, जो केचुए की होती है वह खुद ही लगा दी थी, और पानी भी शाम को डेली डालते हैं इनके अंदर। तो अब ये चलने लगे, अब कोई समस्या नहीं है भाई। जो दिक्कत थी, गर्मी धूप पड़े थी, जेठ का महीना था, वो गुजर चुका है और अब ठंडा मौसम आएगा, बारिश का मौसम है। अब ये जल्दी जल्दी ग्रोथ करेंगे भाई। देखो नीचे तक पत्तियां आ गई हैं, देखो हिसार सफेदा का है, अमरूद का पेड़ बहुत ही बढ़िया है भाई, साल में दो बार फल देता है ये, बहुत ही अच्छा है। चलो भाई मालिक की दया से लंबी जदोजहद जो है की है इन्होंने भी भाई, गर्मी के साथ जो है बहुत लड़ झड़ ली है और ये कामयाब हो गए हैं, पास हो गए, गर्मी पर विजय प्राप्त की है इन्होंने। अब बारिश का मौसम आ गया तो अब कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ऐसी। बहुत ही अच्छा है भाई, बहुत ही अच्छा है। एक पौधा ये है भाई, ये भी देखो, सारे पौधे पर देखो कैसे पत्तियां आ गई हैं, देखो। बिल्कुल सारी नई पत्ती आ गई भाई, कोई दिक्कत नहीं है, मौसम ठंडा है और पानी शाम ने दिया था इनको, और जैविक खाद डाल दी केचुआ वाली, ऑर्गेनिक खाद जो बोलते हैं वह। अब चलेंगे ये बढ़िया तरह, दस पंद्रह दिन में ही इनका रंग अलग सी नजर आएगा। खुश हो रहे हैं भाई, देखो पौधे भी कैसे हिल रहे हैं, क्यों मौसम ठंडा है, बारिश का मौसम हो गया है। अब चलेंगे ये अच्छी तरह। ये किन्नू का पौधा है भाई, ये गर्मी ने बहुत ज्यादा परेशान कर लिया। खाद और पानी तो इसमें बराबर दिया था, लेकिन पता नहीं इस गर्मी का वातावरण को ये नहीं सहन कर पाया, तो इसकी वजह से इसके जो है पत्ते देखो सारे झड़ गए थे बिल्कुल। और अब बिल्कुल छोटी छोटी नई पत्तियां आने लगी हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। देखो ये, ये आ गई भाई, ये आ गई, देखो ये देखो अब ये पौधा भी चल गया है भाई, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। दस दिन में ये बड़ी बड़ी पत्तियाँ नज़र आएँगी इसके। बिल्कुल सही है ये, कोई दिक्कत नहीं है। लंबा समय संघर्ष किया गर्मी के साथ इसने भी, बहुत धूप सहन की है भाई, इसकी बहुत बड़ी मानता है। तो अब कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ये किन्नू का पौधा है भाई। अब टेंशन की ज़रूरत नहीं है। अब ये देखो पत्तियाँ देखो कैसे नीचे तक आ गई। इसमें पानी दे रखा है अभी देखो, खाद डाल के और पानी पानी शाम के टाइम देते हैं डेली, एक टाइम पानी देते हैं। और अब कुछ टाइम देंगे भाई, बारिश का मौसम ठंडा मौसम हो जाएगा, फिर बाद में पानी देने की ज़रूरत नहीं है कुछ टाइम के लिए। बगैर पानी के ही काम चलेगा, बस खुद ही लगा देंगे, खाद डाल देंगे इसके अंदर। तो ये पौधा भी बिल्कुल ओके हो चुका है अब फ़िलहाल, चलने को तैयार है ये। दौड़ेगा ये, दौड़ेगा, चलेगा नहीं, दौड़ेगा, मौसम के हिसाब से दौड़ने लगेगा अब। ये अपना अनार का पौधा है भाई, देखो भाई इसका देखो पत्तियाँ तो कितनी अच्छी लग रही हैं। ग्रोथ कर गया ये बढ़िया तरीके। अब सारी कच्ची कच्ची पत्तियाँ जो है पूरे पौधे का आ गई। देखो ये देखो, इसने भी बहुत बड़ा संघर्ष किया है भाई, छोटा सा पौधा था ये, बहुत कड़ी धूप सहन की है जेठ के महीने की, खूब तपा है ये गर्मी के अंदर, लेकिन इसकी हिम्मत की दावत देते हैं हम। देखो थोड़ा सा निराश भी हुआ ये, लेकिन हमने इसकी हिम्मत बढ़ाई भाई, इसको खाद और पानी दिया, इसका हौसला बढ़ा और ये जो है अब लंबे संघर्ष के बाद कामयाबी हासिल कर चुका है। देखो पत्तियाँ कैसी आ गई हैं और चलने लग गया है भाई, बहुत बढ़िया ग्रोथ कर रहा है अब ये फिलहाल। इसमें भी खाद और पानी दे रखा है। देखो बहुत सुंदर लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है भाई, बिल्कुल छोटी छोटी देखो कैसे पत्तियां हैं। तो इस पौधे की भी अब टेंशन खत्म हो चुकी है मौसम के हिसाब से। ये जामुन का भाई, राय जामुन जो पिलखन जामुन बोलते हैं ना मोटे वाली, उसका पौधा है भाई। भाई इसने भी बहुत ही ज्यादा गर्मी सहन की है, लेकिन इसका चौड़ा पत्ता था ना, बड़ा पत्ता, इस वजह से सारे पत्ते इसके सूख चुके थे और अब पत्तियां भी छोटी छोटी आने लगी हैं, हरियाली छा गई है इसके तने के अंदर। अब कोई दिक्कत वाली बात नहीं है भाई, ये भी चलने लग गया है, अब ग्रोथ करेगा। अब अच्छी ठंडा मौसम हो गया है। ये देखो भाई बिल्कुल सही है। या वैसे दूर से देखते थे तब तो ऐसा होगा था जैसे सूख चुका है ये, लेकिन नहीं, सूखा नहीं था ये। इसने भी पूरी हिम्मत जुटाई है, धूप और गर्मी को सहन किया है लंबे समय तक। आखिर में इसको भी कामयाबी मिल गई है। इसमें भी बराबर खाद और पानी डाला है हमने, तो अब कोई टेंशन की बात नहीं है। ये भी हिम्मत करके और भाई ग्रोथ करने लगा है। अब मौसम भी ठंडा हो गया है, मौसम के हिसाब को देखते हुए अब ये अच्छी तरह ग्रोथ करेगा।
यो भाई जंतर का छिड़काव कर रखा है इसमें, जंतर है ये, धान लगाएँगे ना उस टाइम इसको बा देंगे, ये खाद का काम करेगा बहुत बढ़िया। बारिश नहीं हुई भाई अब तक ना, तो सारे का जंतर जंतर बो देते, और ये जंतर भी बड़ा पाता। देखो परली साइड का वो बड़ा है, क्योंकि उसमें पानी लग गया था नहर का और फिर बो दिया था, और ये वैसे छिड़काव किया था थोड़े बाद में, तो ये भी ठीक है, हो जाएगा दस दिन में ये पूरा जाएगा एकदम। इससे पहले तो धान भी नहीं लगेंगे, टाइम तो लगाएगा धाना में भी। ये खाद का काम करेगा भाई, बहुत जल्दी ग्रोथ करता है ये, बड़ा बड़ा हो जाएगा बहुत जल्दी। देखो एक हफ्ते पहले ही तो दिखाई भी ना देता ही, अब कितना बड़ा हो गया। तो दस दिन में ये मान के चलो परली साइड में जो नजर आ रहा है वैसा हो जाएगा, फिर बा देंगे इसको, बढ़िया खाद का काम करेगा ये। अब की बार तो सबके खेत खाली ही, क्यों बारिश नहीं हुई ना तो किसी ने भी जंतर ना बोया अभी। देखो चारों तरफ के खेत खाली हैं, ये सब खाद के लिए बोया जाता है इसमें। इसमें बा देंगे ना तो बढ़िया खाद का काम, कुरडिया खाद के गोबर का खाद डालने की जरूरत नहीं पड़ती ये बोने के बाद में। ये थोड़ा और बड़ा हो जाएगा, फिर बा देंगे इसमें। और ये भैया अपनी प्योद हैं, अब पानी डालेंगे। आज बारिश आ गई तो ठीक है ना, शाम को पानी देंगे इनमें। देखो कर गए ना बढ़िया ग्रोथ, देखो कैसे नजर आ रही है दाना की प्योद है भैया। ये आगे तक देखो बहुत अच्छी जाम रही है भाई। <coughs> शाम के टाइम पानी देते हैं, बारिश आ गई तो ठीक है ना, तो भाई दे देंगे आज शाम ना पानी दे देंगे। यही ट्यूबवेल है, कोई दूर नहीं है, थोड़ी देर का काम है चलाकर और पानी दे देंगे इसमें। ये अलग अलग क्यारी बना दी भाई, वो क्यारी अलग है, ये क्यारी अलग है, अलग अलग बीज है, हो गया ना, वैरायटी अलग अलग इसमें। ये देखो भाई, एक ये आगे है और एक वो उससे आगे है। तो कई किले की प्योद है ये, ये दिखाई दे रही है थोड़ी थोड़ी नहीं है ये, ये आठ दस किलो किले बुझाएँगे, आठ नौ किले कम से कम इनसे, इतनी प्योद है ये। और बिल्कुल साफ है भाई, कोई खरपतवार नहीं है इनके अंदर। जैसे इनको उखाड़ेंगे ना, बोएँगे, धान लगाएँगे, उससे एक हफ्ता पहले इसमें खाद डाल देंगे, डीएपी वगैरह, तो थोड़ी सी तना इसका मजबूत हो जाएगा।
और फिर लगवा देंगे भाई। कर्म करना हमारे हाथ है, फिर देगा परमात्मा भाई। आप सबकी दुआ और मालिक की दया दृष्टि बनी रही तो ठीक काम हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, वीडियो व्लॉग पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना। नए बंदे हो तो मेरे चैनल को ज्वाइन करना भाई। आप सबका साथ और सहयोग बना रहा तो सारे काम ठीक हैं। और ये भाई अपना खेत है जो हम आपको दिखा रहे हैं, खेत मारे थे आज। ये देखो भाई खाली पड़े हैं, धान बोएंगे इसके अंदर। ये प्योद बना रखी है यहाँ। तो आप सबको भाई बहनों को राम राम, जय सिया राम, राधे राधे, जय श्री कृष्णा, राम राम जी। सभी का दिन शुभ मंगलमय हो, परमात्मा सुख शांति बनाए रखी, सभी स्वस्थ रहे, मस्त रहे। जय भारत, जय हरियाणा।